हेलो एवरीवन, आज हम लोग application of derivatives चैप्टर शुरू करेंगे। तो application of derivatives में जो पहला पार्ट है हमारे पास सेक्शन 6.2 जो है वो है rate of change of quantities. तो चलिए इसके बारे में बात कर लेते हैं, rate of change of quantities क्या होता है हमारे पास। तो एक्चुअली पूरे मैथ्स में या फिर पूरे फिजिक्स में आप लोगों ने, हम लोग ना दो तरीके के rate of change पढ़ते हैं। एक होता है हमारे पास क्या, एवरेज rate of change, एक होता है हमारे पास क्या, एवरेज rate of change, और दूसरा जो चेंज होता है हमारे पास वो होता है instantaneous rate of change, instantaneous rate of change. जैसे मान लेते हैं कि अगर रियल लाइफ की बात की जाए, या अगर रियल लाइफ की हम लोग बात करें तो मान लेते हैं कि जैसे हमारे पास ये एक ए शहर है और एक बी शहर है, ठीक है, और हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग यहाँ से गाड़ी लेके और यहाँ पे हम लोग गए हैं, ठीक है, ये ये रूट पकड़ के हम लोग क्या किए हैं, ये गए हैं हमारे पास, ठीक है। अब मान लेते हैं कि आ, उसने पूछा यहाँ से कि हमारे पास जो एवरेज वेलोसिटी होगा, एवरेज वेलोसिटी जो होगा वो क्या होगा। तो एवरेज वेलोसिटी क्या होता है आपका, डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट डिवाइड बाई क्या होता है आपका, टाइम होता है। डिस्प्लेसमेंट डिवाइड बाई क्या होता है आपका, टाइम होता है। अब डिस्प्लेसमेंट क्या होता है आपका, तो डिस्प्लेसमेंट होता है डिस्टेंस, ये आप कहते हो कि इनिशियल से फाइनल के बीच का जो डिस्टेंस होगा वो क्या होगा हमारा, डिस्प्लेसमेंट होगा, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट डिवाइड बाई टाइम अगर हम लोग करेंगे तो यहाँ से हमारे पास एवरेज वेलोसिटी निकलेगा। अब मान लेते हैं कि हम किसी पॉइंट पे, किसी पॉइंट पे जब हम लोग यहाँ पे हैं, मान लेते हैं कि इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी चाहते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं ना कि टाइम इंटरवल को क्या कर देते हैं हम लोग, छोटा कर देते हैं। हम लोग क्या करेंगे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी के लिए, देखो डिस्प्लेसमेंट डिवाइड बाई टाइम का मतलब ये होता है कि change in distance delta S divide by change in time delta T, ये होता है हमारे पास एवरेज। ओके, अब जब भी इंस्टेंटेनियस हमें करना होगा, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी की बात करनी है, तो वो क्या होगा आपका कि ये जो टाइम इंटरवल होगा ना आपका, टाइम इंटरवल वो बहुत छोटा हो जाएगा। और छोटा होने का मतलब क्या कि limit delta T tends to zero, delta T tends to zero, delta S by delta T. तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे, इसको लिख देते हैं हम लोग D S by D T. तो पूरे के पूरे जो हम लोग application of derivatives चैप्टर में बात करने वाले हैं वो बात करेंगे हम लोग इंस्टेंटेनियस चेंज की, इंस्टेंटेनियस चेंज की। ऐसे देखो आपका जो D Y by D X होता है, देखो जो delta Y by delta X होगा, ये क्या होगा आपका, average rate of change, average rate of change of Y Change of y with respect to x. X के रेस्पेक्ट में हम लोग कहते हैं कि ये एक्स के रेस्पेक्ट में हमारे पास एवरेज rate of change है। ओके, अब इसी को हम लोग जब डेल्टा एक्स को जीरो को टेंड करा देंगे, डेल्टा एक्स को जब हम लोग जीरो को चेंज करा देंगे तो delta y by delta x जो है ना, ये हमारे पास d y by d x बन जाता है। अब एक्चुअली जो d y by d x होता है ये भी चेंज ही होता है, लेकिन बहुत छोटे के लिए चेंज होता है कि मतलब एक्स में छोटा चेंज होगा तो वाई में कितना छोटा चेंज होगा हमारे पास, वाई में छोटा चेंज और एक्स में छोटे चेंज में रिलेशन हम लोग करते हैं, रिलेशन एस्टैब्लिश करते हैं। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं instantaneous rate of change of x, instantaneous rate of change of x, change of x sorry y with respect to क्या, x, with respect to x. एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको लेते हैं, बताते हैं ग्राफिकली। देखो जैसे मान लेते हैं कि ये हमारा वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है और कोई ग्राफ है इस तरीके से ऐसे, ठीक है। तो मान लेते हैं कि हम लोग एक्स में, एक्स में हम लोग एक्स नॉट से शुरू होके और एक्स वन तक गए हैं और हमारा वाई जो है, वाई जो है वो कितना चेंज हुआ, यहाँ पे हमारे पास x naught comma y naught था और बाद में हमारा कितना हो गया है, ये हो गया हमारे पास वाई वन। हमारे पास जो यहाँ पे एवरेज चेंज होगा, यहाँ पे जो चेंज होगा हमारे पास एवरेज, एवरेज चेंज जो होगा वो हम लोग कैसे लिखते हैं कि y में टोटल चेंज आपका कितना हुआ है, तो y में जो चेंज हुआ है वो ये हुआ है, कितना हुआ है आपका वाई वन माइनस का why not, और आपका x में चेंज कितना हुआ है, x में चेंज जो है वो ये होता है हमारा, ये कितना हो गया हमारे पास एक्स वन माइनस का एक्स not change होगा आपका। तो एवरेज चेंज जो होगा आपका वो कितना हो जाएगा, y one minus y naught और डिवाइड बाई कितना, x one minus x naught, ये होता है। अब इसी चीज़ को हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग कहते हैं delta y divide by delta x. तो ये होगा आपका एवरेज चेंज, मतलब ये हुआ एवरेज चेंज का। इंस्टेंटेनियस चेंज का मतलब ये हुआ कि आप किसी पॉइंट पे जानना चाहते हो कि किसी पॉइंट पे, जैसे x का वैल्यू एक्स टू लिया हमने, उस पॉइंट पे जो हमारा y है वो x के रेस्पेक्ट में किस स्पीड से चेंज हो रहा है, तो वो क्या होता है, वो होता है इस लाइन पे, मतलब इस पॉइंट पे टेंजेंट का स्लोप, इस पॉइंट पे टेंजेंट का स्लोप, और वो क्या होता है आपका, वो होता है टेंजेंट का स्लोप जो होता है वो क्या होता है, d y by d x, किस पॉइंट पे, एट एक्स टू। तो ये जो होगा ना, ये आपका होगा instantaneous rate of change of y with respect to x. तो हम लोग पूरे चैप्टर में जो बात करने वाले हैं वो इसी की बात करने वाले हैं, इंस्टेंटेनियस rate of change की बात करेंगे हम लोग, ठीक है। जैसे कुछ एग्जाम्पल्स आप लोग देखो यहाँ पे, पहले उसको देख लेते हैं फिर बातें करेंगे हम लोग, पहला छोड़ दो अभी। दूसरा जैसे देखो कि एक वॉल्यूम है हमारे पास, एक क्यूब है, एक हमारे पास क्यूब है, ठीक है। ये मान लेते हैं कि आपका एक क्यूब है, एक क्यूब है, इसने बोला है क्या कि the volume of the cube is increasing at nine cubic cubic centimetres per second. आप ऐसा समझो कि ये जो है ना वो फ्लेक्सिबल है, और मान लेते हैं कि हम हवा वगैरह डाल रहे हैं तो इसका जो पूरा वॉल्यूम है वो नाइन सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड के हिसाब से बढ़ रहा है, पर सेकेंड के हिसाब से बढ़ रहा है। तो अब उसने क्या क्वेश्चन पूछा हुआ है कि how fast is the surface area increasing. तो उसके साथ साथ जैसे आप बैलून होता है, बैलून, ठीक है, तो बैलून में जब हम लोग हवा भरते हैं तो ये क्या होता है, हवा मतलब कि ऐसे मान सकते हैं कि इतना हवा जो है हम पर सेकंड भर रहे हैं, तो ये क्या होगा कि ये बढ़ते जाएगा आपका, बढ़ते जाएगा। तो बढ़ने के साथ साथ इसका आपका जो रेडियस है, रेडियस भी बढ़ रहा है। आप वॉल्यूम बढ़ा रहे हो, मान लेते हैं नाइन सेंटीमीटर क्यूब पर सेकंड से इतना हवा डाल रहे हो आप, तो उसके हिसाब से आपका जो बैलून है वो भी फूलते जा रहा है। अब बैलून फूल रहा है तो आप ये देखो कि उसका जो सरफेस एरिया है, ये जो सरफेस एरिया है, सरफेस एरिया ये भी तो बढ़ के अब इतना बड़ा हो गया ना, तो सरफेस एरिया भी तो इंक्रीज कर रहा है। अब देखो ऐसा नहीं होता है ना कि जिस हिसाब से जिस हिसाब से हमारा वॉल्यूम बढ़ रहा है उसी हिसाब से सरफेस एरिया भी बढ़ेगा, नहीं, वो नहीं होता है। तो उसी चीज़ के बारे में हम लोग बातें करेंगे कि जब हम यहाँ पे नाइन सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड से जब हम लोग इसमें हवा डालेंगे, मान लेते हैं कि बैलून था हमारा, ठीक है, तो हमारा जो सरफेस एरिया होगा वो किस हिसाब से आखिर चेंज होगा, ये वाला जो होगा हमारे पास वो किस हिसाब से चेंज होगा, ठीक है। और एक दो क्वेश्चंस देख लेते हैं ताकि आपको आधा आदत ये लग जाए, पता लग जाए। जैसे मान लेते हैं कि ये आपका लेक है, ठीक है, आप लेक है। अब लेक में आप लोग क्या करते हो, जैसे मान लेते हैं कि हम लोग इसमें कोई पत्थर फेंकते हैं तो क्या होता है कि ऐसे ऐसे इस तरीके से ये हमारे पास वेव्स बनता जाता है, वेव्स बनता जाता है। लेकिन होता क्या है कि ये जो होता है जैसे जैसे आग, मतलब ये इसके ट्रेवल करने का एक रेट होता है कि मतलब कि यहाँ तक पहुँचने में, यहाँ तक पहुँचने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो वही कह रहा है ना कि stone is dropped into a quiet lake and waves moves in a circle at a speed of four centimetre per second. मतलब वेव्स जो है वो इस डायरेक्शन में फोर सेंटीमीटर पर सेकेंड के हिसाब से ऐसे बढ़ रहा है आपका। At the instant when the radius of the circular wave is, मान लेते हैं कि इस इंस्टेंट पे जब इतना बड़ा आपका बना हुआ है, इतना बड़ा बना हुआ है, जब आपका रेडियस जो है वो टेन है, तो पूछा है कि how fast is the enclosed area, यानी कि ये जो इनक्लोज्ड एरिया है ये जो है ये आपका किस हिसाब से बढ़ रहा है। तो देखो ये सब का आंसर जो है ना वो हम लोग rate of change से दे सकते हैं। इसका भी आंसर हम लोग बता सकते हैं कि आपका एरिया किस हिसाब से चेंज रहा होगा। आपको तो पता चल गया कि ये लेंथ जो है वो फोर सेंटीमीटर पर सेकेंड से बढ़ा है, फोर सेंटीमीटर पर सेकेंड से बढ़ रहा है, यानी कि पहले सेंटर में अगर फोर सेंटीमीटर था तो दूसरे सेंटीमीटर में ये एट सेंटीमीटर तक पहुंच जाएगा। लेकिन फोर सेंटीमीटर था तो एरिया आपका ये था, एट सेंटीमीटर होगा तो एरिया जो आपका ये हो जाएगा। तो एरिया किस हिसाब से, यहाँ से ये भी एरिया यहाँ से बढ़ के यहाँ पे हो गया है, पहले अगर ए वन था तो बाद में ए टू हो गया है, तो आपका एरिया भी बढ़ रहा है, लेकिन वो किस रेट से बढ़ रहा है उसका भी आंसर जो है वो हम लोग इसके rate of change से दे सकते हैं कि आखिर एरिया जो होगा आपका वो किस रेट से बढ़ रहा होगा। एंड सो ऑन, बहुत सारी चीज़ें जो हैं। देखो एक रेक्टेंगल है हमारा, एक रेक्टेंगल है, वेरिएबल रेक्टेंगल है। उसने बोला है कि जो इसका लेंथ है जो एक्स है और ये वाई है, लेंथ जो है ना वो थ्री सेंटीमीटर पर मिनट के हिसाब से क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है। ये जो है वो क्या कर रहा है आपका, घट रहा है, और आपका जो विथ है वो इंक्रीज कर रहा है, ये इंक्रीज कर रहा है आपका। तो एक डिक्रीज कर रहा है, एक इंक्रीज कर रहा है। तो उसने पूछा है कि एरिया ऑफ रेक्टेंगल जो होगा उसका rate of change बताओ, क्योंकि जैसे ये आपका जब मतलब कि घटेगा तो ये मान लेते हैं कि यहाँ पे पहुँच चुका होगा, ये यहाँ पे पहुँच चुका होगा, तो एरिया भी आपका चेंज हो जाएगा ना। तो आपका वही पूछ रहा है कि एरिया जो होगा वो किस रेट से चेंज हो रहा है, आपका पेरीमीटर जो है यानी कि ये जो लेंथ होता है हमारे पास वो किस हिसाब से चेंज हो रहा है। तो इसका आंसर भी जो है वो हम लोग rate of change से दे सकते हैं कि आखिर किस हिसाब से चेंज हो रहा होगा हमारे पास। और भी एक दो एग्जाम्पल्स आप देख लो, जैसे ये रेवेन्यूज़ वगैरह से रिलेटेड है, ठीक है, और एक दो आप इधर से एग्जाम्पल्स देख लो ताकि तो आपको आइडिया लग जाए कि क्या एक्चुअली हो क्या रहा है, ठीक है। आपको जैसे देखो यहाँ पे है हमारे पास a balloon which remains spherical has a variable diameter this one, find the rate of change its volume with respect to x। वही है कि आपको मतलब कि भर रहे हो उसमें बैलून, मतलब बैलून में हवा भर रहे हो तभी उसका डायमीटर जो है वो चेंज हो रहा है, ठीक है। और हमारे पास देखो एक लैडर है, मान लेते हैं ऐसा ऐसा देख रखा है कि एक लैडर है जो कि क्या कर रहा है, वॉल पे ऐसे रेस्ट कर रहा है, वॉल पे जो है इस तरीके से रेस्ट कर रहा है। ये आपका वाई एक्सिस हो गया, ये आपका एक्स एक्सिस हो गया, रेस्ट कर रहा है। अब क्या किया कि कोई बंदा आके और इसका नीचे वाला जो है वो इसको खींचने लगा इस डायरेक्शन में। कितने डायरेक्शन से खींच रहा है हमारे पास, वो टू सेंटीमीटर पर सेकेंड से क्या कर रहा है, वो खींच रहा है इधर से। तो ये जब आपको इस डायरेक्शन में इसको खींचेगा तो ये भी तो आपका नीचे आएगा ना, लेकिन ये जो है वो किस रेट से नीचे आएगा, ऐसा नहीं है कि ये टू सेंटीमीटर से खींच रहे हैं तो ये भी आपका टू सेंटीमीटर से आएगा, नहीं, उसका भी पता हम लोग बता सकते हैं। वो कैसे, उसका भी rate of change का यूज करके, rate of change का यूज करके हम लोग ये भी बता सकते हैं कि ये जो होगा ना हमारा वो किस हिसाब से आखिर घट रहा होगा, ठीक है। डेफिनेटली टू नहीं होगा आपका, वो जब हम लोग करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो I hope आप आपको समझ में आ गया होगा कि एक्चुअली हम लोग इसमें किस तरीके के क्वेश्चंस के आंसर हम लोग करते हैं, ठीक है। तो चलिए उसी के बारे में हम लोग बातें करेंगे, उसी के बारे में हम लोग बातें करेंगे। तो डायरेक्टली एग्जाम्पल्स उठाते हैं, एग्जाम्पल्स उठाते हैं और उसी से आपको बताते हैं, ठीक है। चलिए आपका पहला क्वेश्चन जो है, find the rate of change of the area, Find the rate of change of the area of a circle per second with respect to its radius r when r is equal to 5 centimetre. Actually देखो ये क्वेश्चन ना थोड़ा सा टेक्निकली जो है वो थोड़ा गलत दिया हुआ है और उसका सॉल्यूशन जो दिया है वो थोड़ा गलत है, ठीक है। हम आपको बताते हैं क्यों गलत है। जैसे देखो मान लेते हैं कि ये सर्कल है आपका, ये सर्कल है। अब उसने देखो क्वेश्चन क्या पूछ के रखा है कि find the rate of change of area of the circle per second. मतलब ये पूछा है ना कि rate of change of area per second, यानी कि ए किस हिसाब से चेंज हो रहा है विथ रिस्पेक्ट टू टी, ये पूछा गया है आपसे कि ये rate of change of area with respect to time जो है वो क्या है, वो पूछा गया है। लेकिन उसने ना D A by D R निकाल के रखा हुआ है, ठीक है। तो D A by D T actually उसने पूछा है। तो आप देखो मान लेते हैं कि इसका एरिया जो है वो कितना है, आर है। मान लेते हैं कि इसका एरिया जो है हमारे पास आर है, तो सॉरी रेडियस आर है, तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, इस सर्कल का जो एरिया होगा वो कितना होगा हमारे पास, पाई आर स्क्वायर होगा, यानी कि ए जो होगा वो कितना होगा, ये हो जाएगा आपका। अब उसने क्या पूछा है, D A by D T, तो हम क्या करेंगे इसको differentiate with respect to T. अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे, किसके रिस्पेक्ट में यहाँ पे करने की जरूरत है हमें, टी के रिस्पेक्ट में। तो टी के रिस्पेक्ट में जब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपका आ जाएगा D A by D T, D A by D T. तो इसका डिफ्रेंशिएशन कितना आ जाएगा आपका, देखो D by D T of किसका, पाई आर स्क्वायर, ओके। तो ये इसका डिफ्रेंशिएशन जो होगा आपका कितना आ जाएगा, पाई आर स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन आ जाएगा टू पाई आर, और आर का विथ रिस्पेक्ट टू टी कितना आ जाएगा, D R by D T, D R by D T. अब सिंस यहाँ पे कुछ दिया नहीं हुआ है तो चलो हम लोग क्या करेंगे ना, हम लोग इसको मान लेंगे कि D R by D T जो है वो वन सेंटीमीटर पर सेकंड के हिसाब से बढ़ रहा है। मान लेंगे हम लोग वन सेंटीमीटर पर सेकंड के हिसाब से बढ़ रहा है। सिंस हमने बोला ना कि क्वेश्चन जो है टेक्निकली थोड़ा गलत है, ओके, और जो सॉल्यूशन दिया है वो भी गलत है आपका। तो यहाँ से हमारे पास D A by D T जो आ जाएगा ना, D A by D T this will be equal to what, two pi R. R पे डिपेंड करेगा ना कि किस हिसाब से, जैसे जैसे आपका आर अगर छोटा होगा, आर जब छोटा होगा तो आपका एरिया जो होगा वो मतलब छोटे से थोड़ा सा और चेंज हुआ, आर आपका चेंज होगा तो एरिया भी थोड़ा सा चेंज होगा, तो आर पे डिपेंड करेगा, आर जितना बड़ा होगा उस हिसाब से चेंज होगा। तो उसने आर क्या पूछा है कि जब आर फाइव सेंटीमीटर है ना तब आपका एरिया किस हिसाब से चेंज हो रहा है। तो हम लोग यहाँ पे क्या कर देंगे, आर का वैल्यू फाइव रख देंगे, तो ये आपका आ जाएगा ten pi area with respect to time है ना, तो centimetre square per second, centimetre square per second, ये जो होगा ना ये इसका आंसर होगा। एक्चुअली इसने ना जो दे के रखा है वो D A by D R दे के रखा है, तो ये एक्चुअली डी ए जो होगा वो आपका सेंटीमीटर स्क्वायर होगा और आर जो होगा वो सेंटीमीटर में होगा, तो सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेंटीमीटर के हिसाब से होगा ये, क्योंकि area with respect to radius इसने निकाल के दे के रखा है ना। तो इसलिए आप एक काम करोगे, इस क्वेश्चन को छोड़ ही दोगे, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि इसमें गलती क्या है, नहीं आया है तो इसको छोड़ ही दो आप, ओके। और अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। The volume of a cube is increasing at the rate of nine cubic centimetres per second, ठीक है। अब देखो एक क्या किया है, क्यूब दे के रखा है, एग्जाम्पल नंबर टू में एक क्यूब देख रखा है हमारे, मान लेते हैं कि ये क्यूब है हमारे पास, मान लिया कि ये क्यूब है हमारे पास, तो क्यूब का जो एज लेंथ होता है वो सब सेम होता है हमारे पास। एज लेंथ जो होगा, क्यूब जो होता है हमारे पास वो क्या होता है, सबका एज लेंथ जो होगा वो सेम ही होगा। तो इसका वॉल्यूम जो होगा हमारे पास, वॉल्यूम वॉल्यूम जो होगा वो कितना होगा आपका, ए क्यूब होगा। V is equal to, V equal to कितना होगा आपका, ए क्यूब होगा। अब एक्चुअली है क्या कि उसने दे के रखा है कि volume of the cube is increasing at the rate of nine cubic centimetres per second. इसका मतलब उसने दे के रखा है कि D V by D T जो है ना भैया, D V by D T जो है वो कितना है आपका, D V by D T जो है वो nine centimetre cube per second है। यानी कि ये किसका वैल्यू है, जो आपका वी जो है वो ए क्यूब के बराबर है, तो D V by D T क्या हो जाएगा आपका, D V by D T जो होगा वो कितना जाएगा आपका, थ्री ए स्क्वायर और D A by D T, ये हो जाएगा आपका, ये होगा ना D V by D T. जब हम लोग इसको टी के रेस्पेक्ट में दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करेंगे तो three A square D A by D T, इसको जब आप डिफ्रेंशिएट करोगे विथ रिस्पेक्ट टू टी, तो इसका मतलब हम लोग ऐसे ही करते हैं ना चेन रूल से, D by D T of कितना है, ए क्यूब है, तो हम लोग इसको क्या करते हैं, पहले ए के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं, D A cube by D A और इंटू क्या होगा आपका, D A by D T. तो ए क्यूब का differentiation with respect to A three A square हो जाएगा, फिर D A by D T आ जाएगा। अब इसका वैल्यू जो है क्वेश्चन ने दे के रखा है कि इसका वैल्यू जो है ना वो कितना है आपका, नाइन है, ये आपका नाइन है। ओके, इसको मान लेते हैं इक्वेशन हम लोग वन, ये हमारे पास है, गिवन है। अब उसने क्या पूछा है, how fast is the surface area increasing. अच्छा, एक क्यूब का सरफेस एरिया क्या होता है, सरफेस एरिया ऑफ क्यूब क्या होता है, सरफेस एरिया ऑफ क्यूब जो होता है वो होता है आपका six A square. Six A square जो होता है वो क्यूब होता है सरफेस एरिया। हर एक सरफेस जो है, हर एक सरफेस का जो एरिया होता है वो कितना होता है आपका, ए स्क्वायर हो जाएगा। और ऐसे ऐसे टोटल कितने सरफेस हैं, छः सरफेस होते हैं, तो सिक्स ए स्क्वायर जो होता है वो क्या होता है हमारे पास, सरफेस एरिया होता है। अब सरफेस एरिया अगर सिक्स ए स्क्वायर है, मतलब कि चलो इसको ए मान लेते हैं हम, ए इक्वल टू कितना है हमारे पास, सिक्स ए स्क्वायर देख के रखा है। तो उसने पूछा है कि विथ रिस्पेक्ट टू टाइम ये किस हिसाब से चेंज होगा, तो D A by D T equal to कितना जाएगा आपका, six into two into A और D A by D T with respect to T differentiate करेंगे तो ये आपका कितना जाएगा, this will be equal to twelve A into कितना, D A by D T. अब ए का वैल्यू जो है वो हमें पता है, ए का जो वैल्यू है वो हमें पता है कितना है हमारे पास, ए का जो वैल्यू दे के रखा है टेन सेंटीमीटर जो है वो हमारे पास क्या है, एज का लेंथ है, तो एज का लेंथ हमारे पास क्या लेके रखा था हमने, ए रख के रखा था, तो ए लेके रखा है एज का लेंथ, तो ये आपका कितना आ जाएगा देखो D A by D T at A equal to ten की बात कर रहे हैं, तो this will be equal to what, twelve into ten into कितना आ जाएगा आपका D A by D T, यानी कि ये आपका आ जाएगा one twenty, one twenty into D A by D T. इसको हम लोग सेकंड बोल देते हैं। अब फर्स्ट वाले में देखो, फर्स्ट वाले में हमारा क्या आया था, फर्स्ट वाले में आया था three A square D A by D T का वैल्यू नाइन, वहाँ से D A by D T का वैल्यू उठा के यहाँ पे हम लोग रखेंगे। अब, अब फ्रॉम फर्स्ट लिखते हैं, हम यहाँ से लिखेंगे कि फ्रॉम फर्स्ट, फ्रॉम फर्स्ट कितना है हमारे पास, three A square D A by D T का जो वैल्यू है वो कितना है हमारे पास, नाइन है, इसको कैंसिल आउट कर देते हैं, यानी कि यहाँ से आपका आ जाएगा D A by D T जो होगा that will be equal to what, three by A square, ये आपका आएगा। अब हमें निकालना किस पे है, एट ए, एट, तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास D A by D T at किस पे, ए इक्वल टू टेन पे, तो ये कितना आ जाएगा आपका, ये हो जाएगा थ्री अपॉन टेन का स्क्वायर, यानी कितना आ जाएगा आपका थ्री बाई हंड्रेड। ये इसको थर्ड बोल देते हैं। अब D A by D T का जो वैल्यू है उसको उठा के और यहाँ पे रखते हैं हम लोग, तो from three and two, from three and two, तो थ्री एंड टू से जो आपका D A by D T आ जाएगा वो कितना था हमारे पास, D A by D T जो था हमारे पास कितना देख रखा था, one twenty D A by D T, तो one twenty into three by hundred, तो ये कितना जाएगा आपका बारह तीन छत्तीस, थ्री पॉइंट सिक्स क्या था हमारे पास सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड। ये जो होगा ना ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा three point six centimetre square per second. तो देखो यहाँ पे किया क्या है हमने, एक बार वापस से आपको बता देते हैं। हमारे पास दे के रखा था rate of change of volume, तो आपको जो दे के रखा है ना वो पहले निकाल लो, D V by D T दे के रखा है, तो पहले आप वॉल्यूम का फॉर्मूला लिखो कि वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या है, उसको टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करो। टी के रेस्पेक्ट में हमने डिफ्रेंशिएट किया तो ये निकला था हमारे पास, उसको हमने किसके बराबर कर दिया, नाइन के बराबर कर दिया, तो वो हमारा पहला मिल गया। दूसरा उसने बोला था कि चाहिए क्या आपको, चाहिए rate of change of surface area, तो हम लोगों ने सरफेस एरिया का फॉर्मूला लिखा, सरफेस एरिया का फॉर्मूला लिखा A equal to six square, और उसको टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दिया क्योंकि यही हमें चाहिए है। तो उसमें जब हमारा हमने निकाला तो twelve A D A by D T आया। अब यहाँ पे जो D A by D T था, D A by D T था वो हम लोगों ने यहाँ से उठा के यूज किया क्योंकि D A by D T हमारा पहले भी एक बार निकला हुआ था, तो उस चीज़ को हमने उठा के और यहाँ पे रखा, यहाँ पे रखा, तो हमारे पास वैल्यू जो है वो फाइनली कितना आ गया आपका three point six centimetre square per second. चलिए और कुछ क्वेश्चंस करते हैं, धीरे धीरे आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा, खुद से आप कर लोगे। कुछ क्वेश्चंस और देख लो आप लोग। चलो आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे, इसको हटा देते हैं।
ओके, अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। ये थ्री हुआ हमारे पास। A stone is dropped into a quiet lake and waves moves in a circle at a speed of four centimetre per second. Okay, at the instant when the radius of the circular wave is, okay, question है आपका एग्जाम्पल नंबर थ्री। देखो एक क्वाइट लेक है, जब हमने उसमें स्टोन ड्रॉप किया तो सर्कल बनता है हमारे पास, ठीक है। अब ये कह रहा है ना कि ये सर्कल जो है ना, ये सर्कल जो है आपका, ये ऐसे बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, आगे बढ़ रहा है, और कितने से, फोर सेंटीमीटर पर सेकंड्स के हिसाब से बढ़ रहा है, फोर सेंटीमीटर पर सेकंड के हिसाब से बढ़ रहा है आपका। ओके, अच्छा, अब क्या देख रखा है, at an instant when the radius of the circular wave is ten centimetre how fast the enclosed area. तो यही बढ़ते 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 ये किसी इंस्टेंट पे दे के रखा है कि फोर सेंटीमीटर पर सेकंड से बढ़ रहा है आपका। अब ये बढ़ते बढ़ते जब टेन हो गया, जब टेन हो गया आपका, तो अभी भी आपका ये जो पार्ट है, ये जो पार्ट है उसने बोला है कि क्या, अच्छा सर्कल बढ़ रहा है, इसका मतलब क्या है, इसका रेडियस बढ़ रहा है फोर सेंटीमीटर पर सेकंड से। तो अभी भी बोला है कि इसका रेडियस जो है, ये जो आपका आर है, ये बढ़ रहा है आपका कितने से, फोर सेंटीमीटर पर सेकंड से ही बढ़ रहा है। तो इस टाइम पे, इस टाइम पे आपका ये जो इनक्लोज्ड एरिया होगा, यानी कि ये जो होगा ना, वो किस रेट से बढ़ रहा होगा उसके बारे में हमें बताना है। तो आप ऐसे देखो कि हम लोग क्या करेंगे कि कोई भी एक इंस्टेंट पकड़ लो जिसमें कि रेडियस आपका क्या हो, आर हो, जिसपे कि रेडियस क्या हो, आर हो। कोई भी एट एनी इंस्टेंट मान लेते हैं कि कोई इंस्टेंट पे हमने उसको रोक दिया, उसका पिक्चर ले लिया, स्क्रीनशॉट ले लिया मान लेते हैं, और ये हुआ हमारे पास उस इंस्टेंट पे हमारे पास एक वेरिएबल आप लोग इंट्रोड्यूस करो, रेडियस मान लेते हैं ए हुआ, आर हुआ हमारे पास। तो उसने दे के क्या रखा है यहाँ से, उसने दे के रखा है कि जो D R by D T है ना, ये आपका कितने से चेंज हो रहा है, फोर सेंटीमीटर पर सेकेंड से, फोर सेंटीमीटर पर सेकेंड से जो है वो चेंज हो रहा है आपका। अच्छा, इस इंस्टेंट पे आपका जो एरिया होगा सर्कल का, सर्कल का एरिया जो होगा वो क्या होगा आपका, पाई आर स्क्वायर होगा। अब उसने पूछा क्या है कि इनक्लोज्ड एरिया जो है वो किस हिसाब से चेंज हो रहा है, यानी कि D A by D T पूछा है। तो हम एक काम करेंगे, पहले रैंडमली किसी भी आर के लिए निकाल लेते हैं, फिर हम लोग आर का वैल्यू वो टेन जो पूछा है ना उसको हम लोग डाल देंगे। तो D A by D T कितना हो जाएगा आपका, D A by D T of कितना, पाई आर स्क्वायर, यह आएगा, आएगा आपका। अब इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो कितना आ जाएगा आपका, टू पाई आर इंटू कितना, D R by D T, ये बनेगा आपका।
अब D R by D T का वैल्यू उसने कितना दे के रखा है, फोर सेंटीमीटर दे के रखा है। तो आपका जो D A by D T आ जाएगा, D A by D T जो आ जाएगा वो कितना जाएगा आपका, two pi R into four, यानी कि eight pi R centimetre square per second. अब देखो कि ये जो है ना वो आपके आर पे डिपेंड कर रहा है, ये जो है आपके आर पे डिपेंड कर रहा है। तो हमें किस पे चाहिए, उसने देखो पूछा हुआ है कि आपका जो है वो टेन सेंटीमीटर जब रेडियस है ना तब क्या होगा। तो हम लोग निकाल लेंगे कि हमारा जो D A by D T होगा किस पे, at R equal to ten पे, वो कितना जाएगा आपका eight into pi into ten, ten centimetre square per second. Now this one will be equal to what, eighty centimetre square per second. ये जो होगा ना ये इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, eighty centimetre square per second. यानी कि जब दस मीटर रेडियस हो चुका होगा तो उस टाइम पे eighty centimetre पर eighty centimetre square per second के हिसाब से आपका एरिया चेंज हो रहा होगा। मतलब कि हर एक, एक सेंटीमीटर, एक सेकंड चेंज के लिए आपका जो एरिया होगा ना वो एट्टी सेंटीमीटर चेंज हो रहा होगा, एट्टी सेंटीमीटर स्क्वायर चेंज हो रहा होगा। ये कहने का मतलब है कि जब आपका, आ, आर जो होगा वो टेन होगा ना तब इस हिसाब से चेंज हो रहा होगा, आर पे डिपेंड कर रहा है। और मान लेते हैं कि अब हम ऐसे कहें कि D A by D T जो होगा आपका, D A by D T जो होगा वो आर इक्वल टू फाइव पे कितना होगा आपका, तो कितना हो जाएगा आठ पचे forty pi centimetre square per second. तो आप ऐसे भी सोचो कि जब सर्कल छोटा होगा, जब सर्कल छोटा होगा तो उसका एरिया भी तो उसी उतने छोटे, मतलब कि अब एक सेकंड जो होगा हमारे पास तो उतना ही छोटा चेंज होगा, ऐसे चेंज होगा, इतना चेंज होगा आपका, ये चेंज होगा आपका, तो छोटा एरिया चेंज होगा। जब यहाँ पे हमने क्या लिया है, आर का वैल्यू मान लेते हैं कि जब हमने लिया है कितना, फाइव लिया था। अब आर का वैल्यू जब आप टेन कर दोगे, आर का वैल्यू जब आप टेन कर दोगे, ठीक है, टेन कर दोगे तो थोड़ी सेकंड, एक सेकंड के सेकंड के बाद जो चेंज आएगा आपका, तो ये चेंज आएगा ना आपका एरिया में जो चेंज आएगा वो कौन सा आएगा, ये आएगा। तो डेफिनेटली ये वाला चेंज जो होगा, ये वाला चेंज जो होगा पहले से ज़्यादा होगा आपका। तो इसीलिए देखो जब आर फाइव है तो हमारा forty pi centimetre square per second आ रहा है, और ये जब हमारे पास टेन हो गया है तो ये आ रहा है eighty pi centimetre square per second. यानी कि जैसे जैसे रेडियस बढ़ेगा तो उसके, अ, जो इनक्लोज्ड एरिया है ना उसके भी बढ़ने का जो रेट होगा वो बढ़ते जाएगा आपका। आप लोग भी कभी मतलब कि, अ, किसी तालाब वगैरह में, किसी नहर वगैरह में पानी, अ, जो डाल के देखे होगे तो उस पर थोड़ा सा गौर करना कि क्या हो रहा है, टाइम के साथ जो है ना वो इनक्लोज्ड एरिया जो है आपका वो बढ़ते जाता है हमारे पास। चलिए उसका rate of change भी बढ़ते जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, एग्जाम्पल नंबर फोर पे आते हैं।
एग्जाम्पल नंबर फोर देखते हैं। एग्जाम्पल नंबर फोर क्या कह रहा है हमारे पास? अच्छा, dy by d x is positive if y increases and x increases and negative if y increases and x decreases. मतलब ये है ना कि आपको ये कह रहा है कि dy by D x जो होगा वो पॉजिटिव होगा इफ, इफ जब आप x इंक्रीज कर रहे हो तो आपका y भी इंक्रीज कर रहा है। अगर आपका x भी इंक्रीज कर रहा है और y भी इंक्रीज कर रहा है, x के इंक्रीज करने से x में थोड़ा सा चेंज हुआ तो y में भी आपका थोड़ा सा चेंज हुआ, लेकिन बढ़ा ही, y जितना पहले था y पहले से थोड़ा ज़्यादा हुआ, तो आपका dy by D x जो होता है वो पॉजिटिव होता है, और dy by D x जो होता है वो आपका क्या होता है, निगेटिव होता है। जब आपका क्या हो कि x तो बढ़ा लेकिन y घट गया, y जो है वो आपका घट गया, तो क्या होगा आपका, ये निगेटिव होगा। अगर कोई चेंज नहीं हुआ हमारे पास, dy by D x जो हो जाएगा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इफ एक्स तो मान लेते हैं कि बढ़ा या फिर घटा, बढ़ा या फिर घटा, but no change in y, but no change in y, y में कोई चेंज ही नहीं हुआ आपका। और ये कब होता है, कांस्टेंट वाले में। कांस्टेंट वाले में जब y का वैल्यू कांस्टेंट हो जाए, y का वैल्यू मान लेते हैं फोर लोगे, फोर ले लिया आपने, जब आप मान लेते हैं कि ऐसा ले लो, y का वैल्यू फोर ले लो, तो यहाँ से जब आप dy by D x निकालोगे, dy by D x निकालोगे तो आपका कितना आता है, जीरो आता है ना। क्यों आता है, क्योंकि आप x का वैल्यू कुछ भी लेते जाओ, x का वैल्यू बढ़ाओ घटाओ कोई फर्क ही नहीं पड़ता है इसको, ये फोर का फोर ही रहेगा, तो चेंज नहीं हुआ ना, तो चेंज नहीं होगा तो dy by D x क्या होगा आपका, जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो अब आते हैं कि क्वेश्चन क्या कह रहा है कि the length of the length x of a rectangle is decreasing at the rate of three centimetre per second. Okay, देखो ये एक रेक्टेंगल है, एक रेक्टेंगल है जिसका कि जो लेंथ है वो क्या है, एक्स है, और उसने दे के रखा है कि एक्स जो है वो टाइम के साथ, टाइम के साथ हो रहा है ना, सेंटीमीटर पर मिनट डिक्रीज कर रहा है, तो डिक्रीज कर रहा है तो हम लोग ऐसे लिखेंगे कि d x by d t जो है हमारे पास वो कितना है, माइनस का थ्री सेंटीमीटर पर मिनट, ये दे के रखा है हमारे पास। ओके, फिर दे के रखा है कि इसका विथ जो है वो इंक्रीज कर रहा है टू सेंटीमीटर पर मिनट से, इसका विथ जो है वो वाई दे के रखा है, और उसने बोला है कि जो d y by d t है वो टाइम के हिसाब से क्या हो रहा है, ये बढ़ रहा है टाइम के हिसाब से, और ये जो है वो घट रहा है। ये कितना है हमारे पास, टू सेंटीमीटर पर मिनट। मतलब ये हुआ ना कि जब टाइम में एक मिनट का चेंज होगा तो आपका ये जो है वो एक्स जो होगा ना, वो अगर मान लेते हैं पहले दस होगा तो एक मिनट बाद ये सात हो चुका होगा, इस टाइप से घट रहा है ये। और ये क्या है, और मान लेते हैं इनिशियली पाँच होगा तो ये बढ़ के कितना होगा, एक मिनट के बाद सात हो चुका होगा, ऐसा कुछ है हमारे पास।
ठीक है, ऐसे ये इंस्टेंटेनियस rate of change है, हम, हमने एवरेज लेके बताया है आपको यहाँ पे, बट I hope कि मतलब समझ में आ रहा होगा। चलिए आते हैं यहाँ पे। तो उसने क्या पूछा है कि when x equal to ten and y equal to six centimetre, अब कोई इंस्टेंट पे जब हमारे पास x इक्वल टू टेन है और y इक्वल टू सिक्स है, find the rate of change of the perimeter. अब देखो पहले सब कुछ भूल जाओ, पहले आप सब कुछ भूल जाओ और पहले क्या करो, आप इसको ऐसे मानो, कोई भी इंस्टेंट पे ले लो, कोई भी इंस्टेंट पे ले लो, जैसे इसको x ले लिया, इसको y ले लिया, तो अब यहाँ से at any instant, at any instant जब आपका कांस्टेंट नहीं हो तो इसको x मान लिया, ये भी y मान लिया, वेरी कर रहा है दोनों हमारा, तो आपका जो पेरीमीटर होगा, आपका, आपका जो पेरीमीटर होगा, पेरीमीटर वो आपका कितना होगा, आ, two times x plus y होता है, two times x plus y होता है, यानी कि two x plus two y हो जाएगा आपका, ये जो होगा वो two x plus two y हो जाएगा आपका, ये पेरीमीटर होगा। तो पेरीमीटर का rate of change जो होगा d P by d t, t के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इसको कितना जाएगा, two times d x by d t, two times d x by d t और प्लस टू टाइम्स कितना जाएगा आपका d y by d t. ये तो आपका आ गया क्या, rate of change of perimeter, ठीक है। फिर एरिया की बात कर लेते हैं, एरिया क्या है आपका, एरिया जो होगा आपका इसका अगर लेंथ x है और विथ y है तो इसका एरिया कितना हो जाएगा आपका एक्स वाई, ये मान लेते हैं आपने ए बोल दिया। तो rate of change of area with respect to time आपका क्या होगा, तो इसको, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे टी के रेस्पेक्ट में, तो d A by d t equal to कितना आ जाएगा, इसको टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है, प्रोडक्ट रूल लगाना पड़ेगा, तो कितना जाएगा x into d y by d t और प्लस कितना जाएगा आपका वाई इंटू कितना d x by d t. ये आपका आ गया क्या, rate of change of area with respect to time, इसको टू बोल देते हैं हम लोग। अब जो उसने पूछा है वो निकाल लो आप यहाँ से। तो पहला उसने क्या पूछा है कि x का वैल्यू जब टेन है और y का वैल्यू सिक्स है तो rate of change of perimeter बता दो, तो यहाँ पे रख देते हैं बस। तो हमारे पास यहाँ पे है कि when, when x equal to ten and y equal to six, तो आपका d P by d t कितना हो जाएगा आपका, d P by d t जो है वो कितना आ जाएगा, तो ये तो कांस्टेंट है आपका two times d x by d t plus two times d y by d t, तो ये आपका आ जाएगा this will be equal to two times d x by d t और प्लस कितना d y by d t. Okay, तो d x by d t जो है वो आपका कितना है, माइनस का थ्री है और ये कितना है आपका टू है, तो this will be equal to what, minus का टू, ये था ना माइनस थ्री और टू था, हाँ, तो माइनस का टू सेंटीमीटर पर मिनट, यानी कि जो पेरीमीटर होगा वो हमारा घटेगा ही। माइनस के टू आने का मतलब ये हुआ कि उसका पेरीमीटर जो होगा वो क्या होगा, घटेगा। अब बात करते हैं एरिया की, कि एरिया क्या होगा, तो उसके लिए क्या निकालना पड़ेगा, D A by D T निकालना पड़ेगा। तो अभी हमने निकाला था वो कितना आया था, X d Y by D T plus Y d X by D T. तो एक्स का वैल्यू कितना है, टेन है, X d Y by D T two हो जाएगा और प्लस सिक्स है ना, plus Y d X by D T, तो सिक्स टाइम्स माइनस का थ्री आ जाएगा आपका यहाँ पे, सिक्स टाइम्स माइनस का थ्री, तो ये आ जाएगा आपका टेन टाइम्स टू ट्वेंटी और माइनस का कितना एट्टीन, कितना आ गया टू, यानी कि टू सेंटीमीटर स्क्वायर पर मिनट के हिसाब से पॉजिटिव आया है ना, इसका मतलब कि एरिया जो होगा आपका वो बढ़ रहा होगा और जो आपका पेरीमीटर होगा वो क्या होगा, घट रहा होगा टाइम के हिसाब से। ये आ गया आपका इस क्वेश्चन का answer, two centimetre square per minute. Positive आया है इसका मतलब कि ये बढ़ रहा होगा, निगेटिव आने का मतलब कि जो पेरीमीटर होगा आपका वो घट रहा होगा, पेरीमीटर यानी कि चारों साइड में लेंथ जो होगा। चलिए आते हैं अगले वाले पे। The cost C X in rupees associated with the production of X units are given by, ये हमारे पास एक्स यूनिट प्रोडक्शन कर रहे हैं तो उसका जो कॉस्ट है हमारे पास ये है। Find the marginal cost when three units are produced. तो उस समय पे हमें मार्जिनल कॉस्ट बनाना बताना है, मतलब इंस्टेंटेनियसली बताना है जब थ्री यूनिट्स प्रोड्यूस हुआ है आपका। ये सारे देखो सारे के सारे जो है ना हम लोग इंस्टेंटेनियस बता रहे हैं, तो जब थ्री यूनिट्स हुआ है एट that instant बताना है, तो वही क्या करेंगे, D C by D X निकाल लेंगे यहाँ से, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, D C by D X निकालेंगे, ये आया हमारे पास। अब किस पे पूछा गया है, थ्री पे पूछा गया है, तो थ्री वैल्यू रख देंगे तो ये आपका निकल के आ जाएगा thirty point zero two. Question number six भी एग्जैक्टली सेम ही कह रहा है हमारे पास। द टोटल रेवेन्यू जो है आपका, मार्जिनल रेवेन्यू जो है, टोटल रेवेन्यू जो है वो आपका ये है। Find the marginal revenue when x equal to five, whereby marginal revenue mean the rate of change of total revenue with respect to the number of items sold. तो मार्जिनल रेवेन्यू का मतलब क्या हुआ आपका, मार्जिनल रेवेन्यू का मतलब क्या हुआ आपका, ये हो जाएगा total revenue D R with respect to क्या, एक्स। इसको एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये मार्जिनल रेवेन्यू आ जाएगा। अब उतना मत मत जाओ कि मार्जिनल रेवेन्यू क्या होता है, टोटल रेवेन्यू क्या होता है, बस उसने सब कुछ बता के रखा ही है इसीलिए, ठीक है। आप कॉमर्स के स्टूडेंट हो नहीं कि इतना आपको जानने की ज़रूरत है कि मार्जिनल रेवेन्यू क्या है, टोटल रेवेन्यू क्या है, उससे कोई लेना देना नहीं है आपको। यहाँ पे सब कुछ जो है वो दिया हुआ है कि हाँ भैया मार्जिनल रेवेन्यू जो है वो ये है कि rate of change of rate of change of total revenue with respect to number of items sold. तो एक्स क्या है, एक्स तो सेल है ना, वही तो, यानी कि कितने आइटम सोल्ड हुए हैं, तो एक्स हुआ है हमारे पास, तो मार्जिनल रेवेन्यू कितना हो जाएगा, D R by D X हो जाएगा। तो D R by D X निकाला हमारे पास six x plus thirty six आया। कितने पे पूछ रहा है, जब एक्स का वैल्यू कितना है, फाइव है, तो फाइव रखा हमने, तो ये वैल्यू कितना आ जाएगा आपका सिक्सटी सिक्स। तो मार्जिनल रेवेन्यू जो होगा वो कितना आ जाएगा, सिक्सटी सिक्स रुपीज़ हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट में हम लोग exercise 6.1 करेंगे। Okay, thank you.